हेलो बच्चों, welcome to Toppers tak। Class 10th hindi की क्लास में आप सभी का स्वागत है। हिंदी से 15 महत्वपूर्ण विकल्पीय प्रश्न हैं। जो भी स्टूडेंट 2023 board exam की तैयारी कर रहे हैं, अगर उन्हें परीक्षा में 5 नंबर बिल्कुल फिक्स करना है, पक्का करना है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो से 100% गारंटी के साथ आप लोगों की परीक्षा में प्रश्न जरूर मिलेंगे। तो चलिए हम क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। तो चलिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 1 से शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, परशुराम की प्रतीक्षा और उर्वशी, उर्वशी रचना के रचनाकार कौन है? पहला ऑप्शन दिया गया विद्यापति, दूसरा ऑप्शन दिया गया रामधारी सिंह दिनकर, तीसरा ऑप्शन दिया गया रसखान और चौथा ऑप्शन दिया गया श्रीधर पाठक। तो परशुराम की प्रतीक्षा और उर्वशी रचना के रचनाकार हैं रामधारी सिंह दिनकर। इसमें अगर हम बात करें विद्यापति की कौन सी रचना है, तो विद्यापति की है कीर्तिलता और कीर्ति पताका। कीर्ति लता और कीर्ति पताका किसकी है? विद्यापति की। रसखान की हो जाएगी प्रेम वाटिका, प्रेम वाटिका। इसके बाद अगर हम बात करें श्रीधर पाठक की हो जाएगी स्वर्गीय वीणा। क्या हो जाएगी? स्वर्गीय वीणा। तो इसका कौन सा ऑप्शन पहले का सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2। क्वेश्चन नंबर 2 है, भवानी प्रसाद मिश्र की कौन सी रचना है? तो इसमें पहला ऑप्शन दिया गया अभी बिल्कुल अभी, दूसरा ऑप्शन दिया गया कश्मीर सुषमा, तीसरा ऑप्शन दिया गया सूर सारावली, तीसरा ऑप्शन दिया गया गीत फरोश। तो इसमें भवानी प्रसाद मिश्र की रचना हो जाएगी गीत फरोश। इसमें अगर हम बात करें अभी बिल्कुल अभी, ये है केदारनाथ सिंह की, केदारनाथ सिंह की, और कश्मीर सुषमा है श्रीधर पाठक की, श्रीधर पाठक की है, सूर सारावली है सूरदास की। किसकी? सूरदास की। तो दो का कौन सा, कौन सा ऑप्शन सही है? दो का डी। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 3 है। क्वेश्चन नंबर 3 है, युगे युगे क्रांति के लेखक हैं। युगे युगे क्रांति के लेखक हैं। इसमें पहला ऑप्शन दिया गया राम नरेश त्रिपाठी, दूसरा ऑप्शन दिया गया जयशंकर प्रसाद, तीसरा ऑप्शन दिया गया विष्णु प्रभाकर और चौथा ऑप्शन दिया गया सुदर्शन। विष्णु प्रभाकर, विष्णु प्रभाकर। राम नरेश, राम नरेश त्रिपाठी की रचना है मिलन और पथिक। मिलन पथिक किसका है? राम नरेश त्रिपाठी का। जयशंकर प्रसाद का है आकाशदीप, आकाशदीप। इसके बाद सुदर्शन की बात करें तो सुदर्शन का है हार की जीत, हार की जीत और सच का सौदा, सच का सौदा किसका है? सुदर्शन का है। तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी सही है, विष्णु प्रभाकर। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 है, हिंदी में नाटक रचना का प्रारंभ किस युग की देन है? पहला है प्रगतिवादी युग, दूसरा है भारतेंदु युग, तीसरा है द्विवेदी युग, चौथा है छायावादी युग। तो हिंदी में नाटक रचना का प्रारंभ किस युग से माना जाता है? तो माना जाता है भारतेंदु युग से, ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच है, निम्न में से कौन सी रचना अज्ञेय जी की नहीं है? तो नहीं पूछा गया। पहला है विपथगा, दूसरा है वारिस, तीसरा है शरणार्थी और चौथा है कोठरी की बात। तो अज्ञेय जी की रचना वारिस नहीं है। वारिस किसकी है? वारिस है मोहन राकेश की। किसकी? मोहन राकेश की। तो अज्ञेय जी की रचना नहीं पूछा था, तो नहीं में बी वारिस सही हो जाएगा। बाकी विपथगा, शरणार्थी और कोठरी की बात किसकी रचना है? अज्ञेय जी की रचना है। तो पाँच का कौन सा सही हो जाएगा? पाँच का बी। क्वेश्चन नंबर छः देखते हैं कि हिंदी का प्रथम उपन्यास माना जाता है। पहला है चित्रलेखा को, दूसरा है परीक्षा गुरु को, तीसरा है टेढ़े मेढ़े रास्ते को और चौथा है गोदान को। तो हिंदी का प्रथम उपन्यास परीक्षा गुरु को माना जाता है। ये कब कब माना गया था, कब प्रकाशित हुआ था? तो अट्ठारह सौ बयासी ईस्वी में इसको प्रथम उपन्यास का दर्जा दिया गया था किसे? परीक्षा गुरु को। क्वेश्चन नंबर सात है, आत्मदाह किस लेखक की रचना है? आत्मदाह किस लेखक की रचना है? पहला है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, बी है भगवती प्रसाद वाजपेयी, सी है आचार्य चतुरन सेन शास्त्री और डी है जयशंकर प्रसाद। तो आत्मदाह किस लेखक की रचना है? तो इसमें हो जाएंगे Acharya Chaturang Sen Shastri. Option number C इसका सही है। अगर हम निराला की बात करें तो निराला हो जाएंगे, निराला की रचना कौन सी हो जाएगी? जूही की कली। निराला की रचना क्या है? एक मिनट, निराला की रचना क्या है? जूही की कली किसकी रचना है? निराला की है। भगवती प्रसाद वाजपेयी की है ओस की बूंद, ओस की बूंद। और जयशंकर प्रसाद की है आज़ाद शत्रु, आज़ाद शत्रु। तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ है। क्वेश्चन नंबर आठ है, नूतन ब्रह्मचारी किस लेखक की रचना है? पहला ऑप्शन दिया गया मोहन राकेश, दूसरा ऑप्शन दिया गया बालकृष्ण भट्ट और तीसरा ऑप्शन दिया गया लल्लू लाल और चौथा ऑप्शन दिया गया सदल मिश्र। तो नूतन ब्रह्मचारी जो रचना है ये है बालकृष्ण भट्ट की। किसकी? बालकृष्ण भट्ट की। इसमें अगर हम बात करें मोहन राकेश की कौन सी रचना है, तो मोहन राकेश की है आषाढ़, आषाढ़ का एक दिन। आषाढ़ का एक दिन किसकी रचना है? मोहन राकेश की। इसके बाद लल्लू लाल की है माधव, माधव विलास किसकी है? लल्लू लाल की है। और सदल मिश्र की हो जाएगी नासकेतोपाख्यान। क्या हो जाएगी? लल्लू लाल की नासिकेतोपाख्यान किसकी रचना है? लल्लू किसकी रचना है? नाचकेतोपाख्यान सदल मिश्र की रचना है। तो आठ का कौन सा सही हो जाएगा? आठ का बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ है। क्वेश्चन नंबर नौ देखते हैं, भोर का तारा एकांकी का प्रकाशन कब हुआ था? पहला ऑप्शन दिया गया उन्नीस सौ सैंतीस में, दूसरा ऑप्शन दिया गया उन्नीस में उन्नीस सौ दो में, तीसरा ऑप्शन दिया गया उन्नीस सौ बाईस में और चौथा ऑप्शन दिया गया उन्नीस सौ सात में। तो कब प्रकाशित हुआ था? तो उन्नीस सौ सैंतीस में प्रकाशित हुआ था। भोर का तारा है, एकांकी है। इसमें अगर हम बात करें उन्नीस सौ दो में क्या प्रकाशित हुआ था? तो उन्नीस सौ दो में प्रकाशित हुआ था प्लेग की चुड़ैल। प्लेग की चुड़ैल ये क्या है? ये कहानी है। क्या है? कहानी है। 1922 में क्या प्रकाशित हुआ था? तो आज़ाद शत्रु। क्या? आज़ाद शत्रु ये एक क्या है? यह एक नाटक है। आज़ाद शत्रु एक क्या है? नाटक है। 1907 में दुलाई वाली, दुलाई वाली ये भी क्या है? यह भी दुलाई वाली एक कहानी है। क्या है? कहानी है। तो इसमें नौ का कौन सा सही हो जाएगा? नौ का ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन नंबर है, अक्षरा पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? पहला ऑप्शन दिया गया ग्वालियर से, दूसरा ऑप्शन दिया गया आगरा से, तीसरा ऑप्शन दिया गया भोपाल से और चौथा ऑप्शन दिया गया लखनऊ से। तो इसमें अगर हम प्रकाशन की बात करें अक्षरा पत्रिका का, तो ये कहाँ से प्रकाशित होता है? भोपाल से। ऑप्शन नंबर सी इसका सही हो जाएगा। किसका? दस का ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, तुम चंदन हम पानी किस लेखक की कृति है? पहला ऑप्शन दिया गया जयशंकर प्रसाद की, दूसरा ऑप्शन दिया गया रैदास की, तीसरा ऑप्शन दिया गया विद्या निवास मिश्र की और चौथा ऑप्शन दिया गया रामचंद्र शुक्ल की। तो इसमें अगर हम बात करें कृति तुम चंदन हम पानी, ये विद्या निवास मिश्र की कृति है। जयशंकर प्रसाद की कृति की बात करें तो इनका है कंकाल, कंकाल हिमालय की पुकार, हिमालय की पुकार जयशंकर प्रसाद का है। रैदास का है प्रभु जी तुम चंदन हम पानी, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी। बस इतना अंतर है कि विद्या निवास मिश्र में प्रभु जी नहीं लगा है और रैदास में प्रभु जी लगा है। इतना याद रखना कि प्रभु जी तुम चंदन हम पानी रैदास की रचना कृति है और तुम चंदन हम पानी विद्यानिवास मिश्र की है। इसमें अगर हम बात करें रामचंद्र शुक्ल की कौन सी कृति है, तो रामचंद्र शुक्ल की हो जाएगी विचार विधि, विचार विधि। तो ग्यारह का कौन सा सही हो जाएगा? ग्यारह का सी। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की रचना कौन सी है? पहला है राजा भोज का सपना, दूसरा है सत्यार्थ प्रकाश, तीसरा है मंदिर और भवन, चौथा है शकुंतला। तो राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद की रचना है राजा भोज का सपना, ऑप्शन नंबर ए सही है। सत्यार्थ प्रकाश किसकी है? स्वामी दयानंद सरस्वती की है, स्वामी दयानंद सरस्वती की है। मंदिर और भवन भगवत शरण उपाध्याय की है, भगवत शरण उपाध्याय की है। इसके बाद शकुंतला बात करें तो राजा लक्ष्मण सिंह की है। किसकी? राजा लक्ष्मण सिंह की रच, रचना है। तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा? बारह का ए। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह है, जहाज का पंछी के रचयिता हैं। पहला ऑप्शन दिया गया विष्णु प्रभाकर, और बी ऑप्शन दिया गया इला चंद्र जोशी, सी ऑप्शन दिया गया भुवनेश्वर और डी ऑप्शन दिया गया जयशंकर प्रसाद। तो इसमें अगर हम बात करें जहाज का पंछी तो इसमें हो जाएंगे इलाचंद्र जोशी, इलाचंद्र जोशी। विष्णु प्रभाकर की है अर्धनारीश्वर, अर्धनारीश्वर किसकी है? विष्णु प्रभाकर की। भुवनेश्वर की है तांबे, तांबे के कीड़े, तांबे के कीड़े भुवनेश्वर का है। और जयशंकर प्रसाद का है ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी जयशंकर प्रसाद का बहुत पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट है। जयशंकर प्रसाद की रचना, रचना कौन सी है? तो ध्रुव स्वामिनी है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चौदह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह है, अंडे के छिलके एकांकी के रचनाकार हैं। पहला ऑप्शन दिया गया मोहन राकेश, दूसरा ऑप्शन दिया गया विष्णु प्रभाकर, तीसरा ऑप्शन दिया गया धर्मवीर भारती और चौथा ऑप्शन दिया गया प्रेमचंद। तो अंडे के छिलके रचना है मोहन राकेश की। किसकी? मोहन राकेश की। विष्णु प्रभाकर की अगर बात करें कौन सी रचना है तो विष्णु प्रभाकर की है आवारा मसीहा। कौन सी? आवारा मसीहा। इसके बाद धर्मवीर भारती की है ठेले पर हिमालय, धर्मवीर भारती की है ठेले पर हिमालय। इसके बाद प्रेमचंद का है पूस की रात, पूस की रात। तो चौदह का ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? Option number A. अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रेमचंद्र अपने घर में किस विधा की रचना है? है रहेगा। इसमें अगर हम बात करें कहानी, दूसरा है नाटक, तीसरा उपन्यास, चौथा है जीवनी। तो इसमें प्रेमचंद्र अपने घर में किस, किस विधा की रचना है? तो जीवनी की है। कौन सा? जीवनी, ऑप्शन नंबर डी।